नमस्कार दोस्तों, ये चौंतीस साल के व्यक्ति का पाम है। इस पाम को देखे तो इनको जब सफलता थोड़ी सी देरी से है पर मिलेगी तो वो इतनी अच्छी मिलेगी कि इनके जीवन के सारे जो तकलीफ़ें थी या जो ये पेन उठा चुके या उठाने वाले, उसके बाद काफ़ी रिलैक्स हो जाएगा, कंफर्टेबल इनकम करने वाले इनका इंसान हो जाएंगे और अच्छी खासी इनकम भी करेंगे। ये पाम को देखे तो ये कंप्लीट रेक्टेंगल पाम है। इस तरह का पाम व्यक्ति ज़्यादातर बैठकर काम करता है या बोलकर काम करता है। और यहाँ पर देखे तो ये एक कोन जो बनता है यहाँ पर, ये दो उंगलियां जब ऊपर रहती है तो एक माइनस पॉइंट रहता है इनमें। चीज़ें जिस समय समझ में आनी चाहिए उस समय व्यक्ति को समझ में नहीं आती, ये एक माइनस पॉइंट होता है। इसके कारण जो अपॉर्चुनिटी है इनके जीवन में आती है उसको बहुत अच्छी तरह से जल्दी से उठा नहीं पाते, ये एक माइनस पॉइंट इनमें रहता है। इनका अंगूठा काफ़ी अच्छा है, स्ट्रांग है, तो स्ट्रांग व्यक्तित्व होगा। फर्स्ट फैलेंज भी बड़ा है, सेकंड फैलेंज भी एवरेज के लायक है, तो जिद्द भी होगी और व्यक्ति अपनी बातें लॉजिक के साथ बताने में माहिर भी होता है। और थोड़ा सा अंगूठा नुकीला कम है तो ध्यान इधर उधर भटकता भी है व्यक्ति का। दूसरा प्लस पॉइंट है इस हाथ में, ये जो स्पेस मिल रहा है यहाँ पर, ये बड़ा मिल रहा है, इसके कारण ये काफ़ी समृद्ध बनेंगे, काफ़ी अच्छे। अभी फ़िलहाल इनको इतना स्ट्रांगली फेट लाइन का साथ नहीं मिल रहा है जिस तरह से मिलना चाहिए था, पर जैसे इस फेट लाइन का साथ मिलेगा ये ट्रिमेंडस ऊंचाइयां छुएंगे। ये बात मैं काफ़ी अच्छा पाम है और एक काफ़ी अच्छी फेट लाइन है इनकी। जब फेट लाइन पर आऊँगा तब मैं उसके बारे में डिस्कस करूँगा। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का होता है और छोटी उंगली थोड़ी सी छोटी रह रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर रहता है। जब ये उंगली, ये पैसा कमाने में आपको डिस्टर्ब नहीं करेगी, पर जो पैसे का मैनेजमेंट है उसमें डिस्टर्ब करेगी। आप अकाउंट्स में इतनी एनर्जी नहीं लगा पाओगे जो खुद की लगनी चाहिए।
वस्तुएँ कहीं पड़ी है, थोड़ी देर में रखते, इस तरह की मानसिकता होती है। और समय पर जब ढूंढनी होती है उस समय कहाँ रखी वो याद नहीं आता। ये सारे माइनस पॉइंट व्यक्ति को मिलते जब ये उंगली छोटी होती है। इनका बुध पर्वत काफ़ी अच्छा है, ये प्लस पॉइंट है। बुध पर्वत अच्छा होने पर व्यक्ति अपनी भावनाएँ व्यक्त कर पाता है, प्लस सुंदर होता है, बिजनेस के सारे गुण अच्छे होते हैं और इनकी वाणी काफ़ी अच्छी होती है। ये सारे गुण ये बुध पर्वत देता है, तो काफ़ी अच्छा बुध पर्वत है। और उस पर एक दो खड़ी लाइनें भी है जो इस पर्वत को स्ट्रांग बना रही है। अब सूर्य पर्वत पर चलने के पहले एक जो लाइन है वो इस तरह से बनी हुई है। ये अर्ध शुक्र वलय है, ये कंप्लीट नहीं है। इनको मूड स्विंग का प्रॉब्लम जीवन में रहता होगा, सुबह अलग मूड रहता होगा, दोपहर को अलग रहता होगा, शाम को अलग। ये मूड स्विंग का प्रॉब्लम देती है, पर ये लाइन भी व्यक्ति को पैसा कमाने में सहायता देती है। हाँ, ये शुक्र वलय पूरा बनता है तो हंड्रेड परसेंट फल मिलने के चांसेस होते हैं, पर आधे में भी व्यक्ति काफ़ी अच्छा जीवन में सफल बनता है। और यहाँ पर देखें तो कोई स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा नहीं है और पर्वत भी काफ़ी अच्छा है। तो व्यक्ति को जीवन में ज़्यादा बेसिक सफलता पाने के लिए एफर्ट नहीं करना पड़ता, बेसिक सफलता इजीली मिलती है। दूसरी साइन, बहुत बड़ी विद्या रेखा इनके हाथ पर है। ऐसे लोगों को बहुत अच्छा ज्ञान रहता है बेसिक चीज़ों का, और उस ज्ञान से ही प्रभावित होकर लोग इनको पूछ-पूछ कर काम करते हैं। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे पूछ-पूछ कर काम करने वाले लोगों की संख्या बढ़ती जाएगी। शनि पर्वत भी काफ़ी अच्छा क्षेत्रफल मिला हुआ है और काफ़ी अच्छी पोजीशन पर है। और यहाँ पर देखें तो एक स्ट्रॉन्ग रेखा फेट लाइन शनि पर्वत पर चल रही है, तो इनका बुढ़ापा तो काफ़ी अच्छा जाएगा पैसे के मामले में। और छप्पन के बाद धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र में भी ये खुद से पैसा खर्च करेंगे अपने दिल से। जब इतनी स्ट्रांग किसी के हाथ में फेट लाइन होती है शनि पर्वत पर, तो बुढ़ापे तक अच्छा खासा व्यक्ति अर्न कर लेता है और धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र में पैसा खर्च भी करता है अपने मन से। काफ़ी अच्छी साइन है इनके हाथ में। अब चलते हैं इनके गुरु पर्वत पर। गुरु पर्वत देखा जाए तो क्षेत्रफल थोड़ा सा छोटा मिला हुआ है, चाहिए वैसा नहीं मिला हुआ है, पर फिर भी मुझे मेरे ज्ञान के हिसाब से मुझे इस गुरु पर्वत में कोई कमी नहीं लग रही है।
हाँ, हो सकता है थोड़ा सा उभार इस जगह पर थोड़ा सा ज़्यादा है, तो वाद विवाद पति पत्नी के बीच में रह सकता है, पर मुझे नहीं लगता कोई ज़्यादा प्रॉब्लम इनके जीवन में पारिवारिक या सांसारिक जीवन में रहती होगी। और यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइनें चल रही है, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के स्रोत जीवन में क्रिएट करवाती है और थोड़े से दयालु भी होते ये लोग। अब चलते इनके अंदरूनी मंगल की ओर। अंदरूनी मंगल चाहिए वैसा नहीं है, यानी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, स्पेस भी कम मिला हुआ है, तो शारीरिक क्षमता वो लेवल की नहीं होती आम इंसान के बराबर की, यानी मध्यम टाइप की शारीरिक क्षमता इनके जीवन में होगी। और 35-40 के बाद इस तरह के मंगल वालों को कोई ना कोई जो डेली दवाई लेने वाले रोग, जैसे छोटे रोग, ब्लड प्रेशर है या डायबिटीज़ है, इस तरह के रोग इनको जीवन में लगते हैं, या इस तरह के कोई और रोग जिनमें डेली दवाई खानी पड़ती है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे थकान भी लगती है व्यक्ति को। ये एक माइनस पॉइंट होता है, पर इसके कारण व्यक्ति के जीवन में कोई बहुत बड़ा प्रभाव नहीं पड़ता। व्यक्ति अच्छी खासी जीवन जी पाता है बुढ़ापे तक। अब इनके बाहरी मंगल को देखें तो बाहरी मंगल काफ़ी अच्छा है, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। जब किसी से मिलते होंगे तो कॉन्फिडेंस के साथ मिलते होंगे और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करना। एक लाइन ऐसी है जो या तो इनको परिवार से दूर सेटल कराएगी, यानी जन्मस्थल से, और जब डबल फोक बनता है तो जनरली देखा जाता है व्यक्ति के जीवन में ट्रैवलिंग खूब होती है। और थोड़ी सी चंद्र पर्वत की ओर भी जा रही है तो व्यक्ति या तो परिवार से दूर रहता है, जन्मस्थल से दूर रहता है, या कभी-कभी विदेश में भी सेटल हो जाता है। और इनका चंद्र पर्वत काफ़ी अच्छा है, अगर ये ट्राई करे तो ये विदेश में भी सेटल हो सकते हैं। इनकी कोशिश करने पर है, क्योंकि काफ़ी अच्छा चंद्र पर्वत है। और यहाँ पर देखें तो कोई मनी ट्रायंगल स्ट्रांगली बना हुआ नहीं है, बना हुआ ज़रूर है। ये इस तरह का छोटा सा मनी ट्रायंगल बना हुआ है। ये जब छोटा मनी ट्रायंगल होता है और आपके हाथ में दूसरे अच्छे चिन्ह हो तो पैसा तो आप खूब कमा लेते हो, पर हमेशा आपको एक जिसे कहते हैं ना कैश इन हैंड, वो हमेशा आपका हाथ तंग रहता है।
आपने पैसा कमा भी लिया तो तुरंत कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट भी कर दोगे। और हमेशा आपका हाथ हार्ड कैश के मामले में हमेशा आपको तकलीफ महसूस करेगा। ये यहाँ पर आपकी अच्छी फेट लाइन है, यहाँ पर भी आपको इस तरह की तंगी महसूस होगी, हमेशा शॉर्टेज जैसा फीलिंग होगा। ये एक जनरली मैंने लोगों के पाम पर व्यक्तियों के यहाँ फील किया है, यानी उनसे सवाल जवाब करता हूँ तब ये जानकारी मुझे प्राप्त हुई है। हमेशा शॉर्टेज फील होती है अच्छी इनकम होने के बावजूद भी। अब चलते इनके शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत काफ़ी बेटर पोजीशन पर है, बहुत अच्छा है और इनका गुरु पर्वत भी अच्छा है। ये दोनों मिलकर इनके जीवन में अच्छा खासा लाभ देने वाले हैं। और शुक्र पर्वत जिसका अच्छा होता है, व्यक्ति कमाने में भी एक्सपर्ट होता है और खर्च भी अच्छा करता है, दिल से खर्च करता है, रहता अच्छा है, अच्छी तरह से जीवन जीता है। ये सारे गुण शुक्र पर्वत से मिलते हैं। तो इनका गुरु, चंद्र और शुक्र काफ़ी अच्छी पोजीशन पर है और बुध भी अच्छा है। तो ये चारों जब आपके ग्रह अच्छे होते हैं तो बेसिक सफलता आप इजीली प्राप्त करते हो और कंफर्टेबल जीवन जीते हो। एकदम रिलैक्स वाला जीवन जीता है व्यक्ति, ज़्यादा टेंस उसके लाइफ में नहीं होता। अब चलते इनकी हृदय रेखा। इनकी हृदय रेखा और माइंड लाइन के बीच में गैप कम है, तो व्यक्ति किसी ना किसी को पूछ कर कार्य करता है। जीवन में कोई ना कोई ऐसा सभ्य होता है, यानी सदस्य होता है, जिसको ये लोग पूछ कर कार्य करते हैं। और इनकी हृदय रेखा कंप्लीट शनि पर्वत से ही शुरू हो रही है, तो व्यक्ति में तीन ही तरह के गुण होते हैं। व्यक्ति आँख खुलते ही पैसा कैसे कमाना उसके बारे में सोचता है, कामुक भावना होती है <coughs> सॉरी, और तीसरी होती है फिजिकल बनते। ये तीन चीज़ें व्यक्ति में होती है इस तरह की हार्ट लाइन। और ये हार्ट लाइन आगे चलकर थोड़ी सी डार्क बन रही है, तो लगभग उम्र बावन के आसपास से या पचास के आसपास से जिम्मेदारियां इनके सर पर बढ़ जाएगी और ये अपना जीवन खुलकर नहीं जी पाएंगे, पर उसके पहले अपना जीवन अच्छी तरह से जी पाएंगे, कोई टेंस नहीं है। हाँ, यहाँ पर इनकी पारिवारिक जिम्मेदारियां बढ़ जाएगी, आपाधापी कोई ना कोई टेंस इनके जीवन में लगा रहेगा, तो इतना कंफर्टेबल जीवन नहीं जी पाएंगे जो उसके पहले जिए होंगे। पर उसके पहले काफ़ी अच्छी हार्ट लाइन है और एक दो जगह पर लाइनें नीचे चल रही है। ये अपने परिवार के सदस्यों को या दोस्तों को मदद करेंगे और वो पैसा वापस आएगा नहीं।
अब चलते इनकी माइंड लाइन पर। माइंड लाइन भी गुरु पर्वत से ही शुरू हो रही है और सीधी चल रही है अप टू एंड तक। काफ़ी बड़ी माइंड लाइन है। जब बड़ी माइंड लाइन होती है तो व्यक्ति बहुत बुद्धिशाली होता है और अपने बुद्धि के बल पर हंड्रेड परसेंट विकास करता है। ये खासियत होती है और पाँच मिनट भी अपना समय बर्बाद नहीं करता, कोई ना कोई ज्ञान लेने की कोशिश करता है। और चंद्र पर्वत को छू रही है तो इमेजिनेशन पावर भी काफ़ी हाई होता है। हाँ, घर में किसी एक व्यक्ति को ये ज़्यादा बोल बोल करेंगे, इसके सिवा कोई माइनस पॉइंट नहीं है। और जब आपकी गुरु पर्वत से शुरू होती है तो महत्वाकांक्षी होते हो और महत्वाकांक्षा पूरी भी करके छोड़ते हो। और दोनों के बीच में जीवन रेखा और दोनों के बीच में गैप है। ये जिम्मेदारी लेना जानते बचपन से ही, जिम्मेदारियों से कभी भागते नहीं। दूसरी चीज, सुनेंगे सबका पर करेंगे अपने मन का ही। काफ़ी जिद्दी होते और किसी के अंडर में काम करना इनको पसंद ही नहीं आता। ये अपने दिल के राजा होते, ये किसी के काबू में रहने की इनकी आदत ही नहीं होती। ये एक प्लस कहो या माइनस पॉइंट कहो, ये इनमें खासियत होती है और जिम्मेदारियों से कभी भागते नहीं। और काफ़ी अच्छी माइंड लाइन है, बेस्ट माइंड लाइन है। और यहाँ पर देखें तो इस पार्ट में थोड़ी सी यव साइन दिख रही है, तो ये पीरियड हो ना हो इनके जीवन में कोई ना कोई तकलीफ वाला रहा होगा। और ये लगभग 18 से लेके 21 तक के पीरियड में कोई ना कोई टेंस इनके जीवन में क्रिएट हुआ होगा इस पीरियड में, क्योंकि जब यव साइन होती है तो व्यक्ति काफ़ी त्रस्त होता है। पर उसके बाद माइंड लाइन अच्छी खासी चल रही है, हाँ थोड़ी सी डार्क है, तो आगे बढ़ने की जिसको तमन्ना रहती है वो प्रेशर लेता है, और प्रेशर लेता है तो वो उसकी माइंड लाइन पर भी रिफ्लेक्ट होता है और काफ़ी अच्छी स्मूथ आगे बढ़ रही है। तो माइंड लाइन में कोई दोषारोपण नहीं है, नहीं ऐसा कोई हार्ट लाइन में भी दोषारोपण है। अब इनकी जीवन रेखा को देखते हैं। जीवन रेखा ऐसी कोई ज़्यादा झिकझैक नहीं है और यहाँ पर एक ट्रायंगल भी बन रहा है। तो जनरली ये ट्रायंगल बनता है तो व्यक्ति या तो अच्छी डिग्री लेता है या इस पीरियड में परिवार काफ़ी अच्छी पोजीशन पर आता है इस ट्रायंगल के कारण। ज़्यादातर तो व्यक्ति अच्छी डिग्री प्राप्त करता है। और यहाँ पर देखें तो तीन चार राहु रेखाओं ने इनको जीवन में परेशान कर रखा है। एक तीस के आसपास एक चौंतीस, एक छत्तीस और एक चालीस, ये चार राहुल रेखाएँ इनको परेशान करेगी। और तीस के आसपास तो इनको कोई अच्छी सफलता भी मिली होगी जीवन में, क्योंकि ऑफ शूट भी जा रहा है, तो खुशी और गम दोनों साथ में चले होंगे उस पीरियड के आसपास। और इनकी जीवन रेखा देखिए आप, तीस के आसपास से आपको स्ट्रगल वाली दिख रही है। यहाँ स्मूथ थी और यहाँ स्मूथ है, पर ये बीच का पार्ट स्ट्रगल वाला है। तो ये इतने पीरियड में ये पेन उठाएँगे, ये पेन उठाएँगे, कोई ना कोई आर्थिक नुकसान, जीवन में तकलीफें, ये सारी चीज़ें ये राहु रेखाएँ देती है। तो ये पीरियड इनका जीवन का कष्टमय पीरियड कह सकते हैं इस पीरियड को। ये दस साल का पीरियड काफ़ी कष्टमय रहेगा, पर उसके बाद इनकी जीवन रेखा अच्छी खासी आगे बढ़कर स्मूथ बिना कटकटाव के आगे चल रही है। कोई आगे कट नहीं है, कोई राहु रेखा नहीं है। हाँ, छोटी मोटी राहु रेखाएं आ रही है तो वो कोई जीवन में इतनी डिस्टर्बेंस नहीं लाएंगे। दस पंद्रह दिन का कोई डिस्टर्बेंस आया तो आया, इससे ज़्यादा नहीं। ये लगभग पचास बावन के आसपास एक राहु रेखा काट रही है, पर इतनी स्ट्रांग नहीं है कि इनको टेंस लेना है। पर ये राहु रेखा थोड़ी सी स्ट्रांग है, ये व्यक्ति के जीवन में डिस्टर्बेंस लाती है। तो इनका काफ़ी जीवन चालीस के बाद तो काफ़ी अच्छा जीवन होने वाला है। अब यहाँ पर देखें तो फेट लाइन यहाँ तक आप देखिए इतनी मजबूत भी नहीं है इस पीरियड तक। तो काफ़ी मेहनत करने के बाद भी चाहिए वैसी सफलता व्यक्ति को हाथ में आती नहीं, जब आपकी फेट लाइन का आपको साथ नहीं होता। हाँ, यहाँ पर स्क्वायर ज़रूर बना है तो जीवन में कोई ना कोई अच्छी प्रॉपर्टी खरीदी होगी इन्होंने इस पीरियड में, उसमें भी दो राय नहीं। यानी तीस के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी भी इनके जीवन में आई होगी। और यहाँ पर देखें तो ये काफ़ी हल्की रेखा चल रही है और एक कट ये उम्र छत्तीस के आसपास आ रहा है, ये इनको परेशान करेगा। पर इसके बाद स्मूथ चली जी फेट लाइन और यहाँ से एक और इनकम की सोर्स इनके जीवन में पैदा होगी। और ये जो पैदा होगी छत्तीस सैंतीस के आसपास, ये काफ़ी स्ट्रांग होकर बुढ़ापे तक अच्छी खासी पोजीशन पर लेकर जाएगी। और यहाँ पर भी ये भी काफ़ी अच्छी फेट लाइन है तो ये भी 36 से लेके चौपन तक अच्छा खासा इस लाइन से भी अर्न करेंगे और ये 36 के बाद मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट करेंगे और ये जो कार्य कर शुरू करेंगे 36 के आसपास, ये काफ़ी स्ट्रांगली आगे बढ़ते बढ़ते मजबूती देते देते काफ़ी अच्छी पोजीशन पर इनको लेकर जाएगा। हाँ, ये रहेगा, हमेशा हार्ड कैश की इनको कमी रहेगी। बाकी इनका जीवन काफ़ी उत्तम जाने वाला है पैसे के मामले में और बाकी सब भी ग्रह अच्छे हैं तो ज़्यादा कोई तकलीफ नहीं आएगी। हाँ, ये आपका जो पीरियड है जीवन रेखा पर, ये थोड़ा सा कठिन है, इसे झेल लीजिए, उसके बाद आपका जीवन काफ़ी उत्तम है। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।